जब हम आएंगे गर्मी थोड़ी बढ़ जाएगी।
तो गाइज़ कैसे हो सब लोग यार, होप सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और अगर बढ़िया नहीं हो यार बहुत जल्दी बढ़िया हो जाओगे। सबसे पहले तो भाई जो बंदे मुझे पहले से देखते हैं भाई उनको पता है कि मैं आईपैड पे खेलता हूँ एंड आज से मैंने कम से 10 या 11 महीने पहले ये आईपैड लिया था एंड मुझे पूरा एक्सपीरियंस है 10-11 महीने तक भाई इसको मैंने यूज़ किया यार। उस टाइम तो इसकी जहर परफॉर्मेंस थी एंड अभी कैसी परफॉर्मेंस है एंड आने वाले 1-2 सालों में ये क्या परफॉर्मेंस देगा, लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, लैग करता है, कितना लैग करता है भाई, तो वो सब कुछ मैं तुम्हें लास्ट तक वीडियो में बताऊंगा, ठीक है, तो पूरी देखना। और भाई सबसे पहले तो जो बंदे पहले से देखते हैं वो ये वीडियो छोड़ के जाना मत, क्योंकि आज मैं सोलो Conqueror लॉबी का गेम प्ले तो नहीं ला पाया, लेकिन डुओ Conqueror लॉबी का गेम प्ले मैंने लाया क्योंकि मेरा फ्रेंड एस पे था एंड इसका Conqueror तो अभी होने ही नहीं वाला, इसीलिए मैंने सोचा भाई क्यों ना इसके साथ जा खेल के एक गेम प्ले बना लिया जाए, ठीक है। तो अभी मेरा एशिया रैंक शायद 15-16 के आसपास चल रहा है, तो देखते हैं भाई कितना हो पाता है और अगले सीज़न भी Conqueror ट्राई करेंगे। तो भाई जो लोग भी नए सब्सक्राइब मार देना। अब सीधे चलते हैं भाई अपने आईपैड के रिव्यू की तरफ। देखो भाई ये जो आईपैड है ना मैंने लिया था 10-11 महीने पहले एंड उस टाइम लेके भाई उस टाइम तो जब लिया था ना तो मार्केट में यही इकलौता आईपैड था भाई जिसके चर्चे थे। आईपैड प्रो की बात छोड़ दो, वो अलग है, ठीक है, वो अलग कैटेगरी में आ गया, वो अमीरों वाला है, ठीक है। लेकिन भाई बजट रेंज में जो आईपैड था ये बीस्ट था, ठीक है। अभी भी भाई इसके इतने ज़्यादा वो है ना, इतने ज़्यादा फैंस हैं और अभी भी ये बहुत ही तगड़ी तादाद में गेम खेलने के लिए बिक रहा है, ठीक है। हालांकि अभी तो इंडिया में गेम हमारे पास है नहीं, लेकिन फिर भी बहुत से लोग खरीद रहे हैं एंड बहुत से लोगों के क्वेश्चन भी मेरे पास आते हैं कि भाई आईपैड कैसा चल रहा है अभी तक, आपका क्या लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो सभी क्वेश्चंस के आंसर दूंगा। देखो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं Graphics की। जब मैंने लिया था भाई तो ये Graphics तो सेम रहते हैं, ठीक है, स्मूथ एक्सट्रीम बैलेंस्ड एक्सट्रीम, ठीक है। लेकिन भाई एक चीज़ मैंने नोटिस करी है, ठीक है, वो मैंने क्या नोटिस करी है, पहले मैं बैलेंस्ड एक्सट्रीम पर ही खेलता था, ठीक है, लेकिन अब क्या हो रहा है, अब अगर मैं ज़्यादा देर तक बैलेंस्ड एक्सट्रीम खेलता हूँ तो मेरे को ना थोड़ा फ्रेम ड्रॉप देखने को मिलता है, चौपी चौपी गेम फील होता है। तो अब मुझे समझ में आया है कि भाई नहीं, पहले से थोड़ा अब मतलब Graphics मुझे लो करने चाहिए और मैं स्मूथ एक्सट्रीम पर अब थोड़ा गेम कन्वर्ट कर दिया। हालांकि ये जो तुम गेम प्ले देख रहे हो ये बैलेंस्ड एक्सट्रीम वाला है, ठीक है। तो अब तुम स्मूथ एक्सट्रीम पे खेलते हैं, मैक्सिमम बंदे स्मूथ एक्सट्रीम पे ही खेलते हैं, बैलेंस्ड की ज़्यादा लोगों को ज़रूरत है नहीं, ठीक है। स्मूथ एक्सट्रीम एकदम बढ़िया चलता है, लेकिन यहाँ पे भी ये लैग होता है भाई। बहुत से लोग बोलते हैं कि ये गेम स्टार्टिंग में जब मैंने लिया था मैंने एक चीज़ बताई थी, ठीक है, मैंने ये बताया था कि हीट ये बहुत ज़्यादा होता है गर्मी में, लेकिन लैग 0% भाई 0% लैग होता था उस टाइम। लेकिन अभी ठीक है मैंने बहुत से गेम खेले हैं, स्क्वाड में तो मैंने ज़्यादा नहीं खेला, ठीक है, एंड स्क्वाड में अब लैग कैसे होगा, मैं तुमको लैग बताता हूँ। ऐसा नहीं होगा कि भाई एकदम भयंकर लैग हो जाएगा, लेकिन एक गेम में एक बार लैग तो होता ही है, एंड खासकर Conqueror लॉबी में, क्योंकि मैं मैक्सिमम मैच Conqueror लॉबी के खेलता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं हर सीजन Conqueror पुश करता हूँ, तो मैक्सिमम मैच मेरे Conqueror लॉबी के होते हैं। तो वहाँ पे लास्ट सर्कल में जब 40 40 45 45 बंदे होते हैं, तो जब इतने बंदे होंगे तो लैग ऑब्वियस सी बात है होगा, ठीक है। स्टार्टिंग में भी मैं खेलता था लेकिन तब लैग नहीं होता था भाई, लास्ट में 40 45 बंदे भी हों तब भी लैग नहीं होता था, लेकिन अभी ये लैग होता है, ठीक है, अभी ये बिल्कुल लैग होता है एंड मैंने अपनी वीडियोज़ में भी दिखा रखा है जहाँ जहाँ लैग हुआ है। अब इसके भाई दो रीज़न सेम पहले तो ये है, ठीक है, क्योंकि ये आईपैड पुराना हो गया, पहला रीज़न ये, और गेम भी अपडेट हो गया क्योंकि गेम का भी अब साइज़ बढ़ रहा है एंड गेम की रिक्वायरमेंट बढ़ रही है। हालांकि ऐसे ही ये बोलते हैं कि ऑप्टिमाइज़ कर दिया है गेम को, गेम का ऑप्टिमाइजेशन कुछ नहीं कर रहे हैं ये लोग, ठीक है, बस गेम बढ़ रही है, गेम अच्छी हो रही है, गेम इंप्रूव हो रही है। तो अगर गेम इंप्रूव हो रही है, अच्छी गेम हमें खेलनी है, तो उसके साथ साथ यहाँ पे हमें अच्छा डिवाइस भी चाहिए। अब तुम किसी भी फ़ोन से कंपेयर कर लो, बेशक आईफोन से ही कंपेयर कर लो भाई, आईफोन की क्वालिटी या फिर किसी एंड्रॉयड फ़ोन की क्वालिटी और आईपैड की क्वालिटी में डिफरेंस देखना भाई। आईपैड की क्वालिटी तुमको बेस्ट मिलेगी चाहे कोई सा भी आईपैड हो, ठीक है। इसीलिए भाई ये एकदम मतलब परफॉर्मेंस बीस्ट रहती है इसकी, लेकिन कभी-कभी लैग हो जाता है जब लास्ट सर्कल में इतने ज़्यादा बंदे होंगे। अब मुझे नहीं लगता भाई तुम में से बहुत से बंदे इतना लोड देंगे अपने आईपैड को। मैं बताता हूँ तुम्हें लेना चाहिए नहीं, उसके लिए लास्ट तक वेट करो। और भाई एक चीज़ और, बंदे मुझे पूछ रहे थे कि भाई मैंने लिया कहाँ से था। मैंने लिया था अमेज़ोन से एंड ये उस टाइम पड़ा था थर्टी फोर थाउजेंड के करीब एंड आई थिंक अभी भी इतना ही है। ज़्यादा अगर हज़ार दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट हो रहा हो कहीं तो मुझे नहीं पता, लेकिन ज़्यादा रेट इसमें कम नहीं हुआ है, ठीक है। और भाई एक प्रॉब्लम इसमें ये आती है, जो बंदे ये सस्ता वाला ले रहे हैं, मतलब तीस हज़ार पैंतीस हज़ार वाला ले रहे हैं, मुझे पता है कि भाई वो सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरियंट ही ले रहे हैं, ठीक है, क्योंकि sixty four G B variant ही है जो हमें इतना सस्ता मिलता है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये है कि sixty four G B variant अगर तुम सिर्फ गेम खेलने के लिए ले रहे हो तो तो भाई बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर तुम साथ में रिकॉर्डिंग करना चाहते हो, यूट्यूब चैनल तुम्हारा है या कहीं पे तुम स्ट्रीम करते हो, ठीक है, उस सब के लिए ये मतलब sixty four G B storage काफ़ी नहीं है, ठीक है। मुझे पहले ये चीज़ बताई नहीं किसी ने, नहीं तो मैं थोड़ा ज़्यादा लेता, लेकिन नहीं ले सकता था उस टाइम, मेरा बजट था भी नहीं यार इतना, ठीक है। तो जितना बन पाया मैंने उतना लिया, लेकिन अभी मुझे ये प्रॉब्लम करता है क्योंकि एक जो गेम प्ले होता है, मान लो पैंतीस मिनट का एवरेज गेम प्ले रख लो, ठीक है, पूरा गेम प्ले थर्टी फाइव मिनट का स्टोर होगा तुम्हारा आठ जी बी में। अगर एक गेम प्ले आठ जी बी में स्टोर होता है और थोड़ी सी इसकी पंद्रह जी बी की तो भाई सिस्टम की अपनी फाइलें होती है, तो पंद्रह जी बी तो हटा लो सिक्सटी फोर जी बी में से, ठीक है। उसमें से तुम्हारा पबजी आ जाएगा दस बारह तेरह जी, बारह तेरह जी बी का होता है, ठीक है, बारह तेरह जी बी का पबजी आएगा, सारी रिसोर्स पैक डाउनलोड करके बारह तेरह जी बी ये लेगा, ठीक है। उसके बाद भाई तुम्हारा पच्चीस जी बी या फिर इतना तो गया, यहीं पे गया, ठीक है। और उसके बाद थोड़ी तुम्हारी और ऐप्स होगी या कुछ भी तुमने भरा होगा चार पाँच जी बी का, वो रख लो, तो तीस जी बी तो यहीं निकल जाता है, तो बचता है तुम्हारे पास तीस और जी बी, ठीक है। उसमें से कैशे मेमोरी निकल जाती है पाँच कर जी बी, तो पच, कुल लास्ट में तुमको मिलता है पच्चीस तीस के आसपास मिलता है। तो उसमें तुम ज़्यादा गेम्स रिकॉर्ड नहीं कर सकते, ठीक है। तो मेरा तो ये रहता है कि भाई मैं बहुत चार पांच गेम रिकॉर्ड करता हूँ, उसमें से जो एक बेस्ट रहता है उसी को रखता हूँ, बाकी सारे डिलीट मारने पड़ते हैं मुझे। मैं चाह के भी नहीं मार, चाह के भी नहीं रख सकता यार, उनको डिलीट मारने ही पड़ते हैं, क्योंकि अगला गेम रिकॉर्ड करना है तो भाई स्टोरेज तो होनी ही चाहिए, ठीक है। तो ये थोड़ी स्टोरेज की दिक्कत है, तुम ध्यान से लेना, अगर तुम्हारे पास थोड़ा बजट ज़्यादा है तो स्टोरेज ज़्यादा वाला लेना। और एक बोनस टिप तुम्हें ये देना चाहता हूँ कि भाई अभी अगर तुम थोड़ा वेट कर सकते हो तो करो, क्योंकि र्यूमर्स आ रहे हैं कि आईपैड मिनी सिक्स जनरेशन आने वाला है, ठीक है। क्योंकि मिनी सीरीज़ के बहुत सारे फैंस हैं एंड मैं भी उनमें से एक हूँ, ठीक है। मुझे मिनी बहुत ही पसंद है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं होता, बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं होता, मतलब सेक्सी लगता है एकदम, ठीक है। और देखो दो साल 2019 में आया था ये, तो दो साल होने वाले हैं कि इन्होंने अपना मिनी सीरीज़ का अगला आईपैड नहीं निकाला, तो हो सकता है इस साल निकाल लें, लेकिन भाई मैं ऐसे कंफर्म नहीं बोल रहा हूँ, बस ऐसे र्यूमर्स आ रहे हैं तो ही मैं बता रहा हूँ, बाकी तुम देख लो। अब एक चीज़ और इसका ड्रॉबैक ये है, इसमें 90 एफ पी एस नहीं मिलते हैं। बहुत से लोग बोलेंगे कि भाई iPad 8th generation हमें लेना है, वो थोड़ा सस्ता भी है, उसमें 90 एफ पी एस भी आते हैं, तो भाई मत भाई वो उसकी तरफ तो जाना ही मत भाई, जितना कुछ भी करो भाई, अगर इन दोनों इन दोनों में तुम कंफ्यूज हो तो भाई मैं सीधा थम्स अप देता हूँ iPad mini 5 को सीधा, ठीक है। क्योंकि भाई iPad 8th generation थोड़ा सा सस्ता ज़रूर है, लेकिन भाई वो एकदम मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया, क्योंकि उसमें क्या सीन है ना, iPad 8th generation में तुम्हें जो लोएस्ट उसका वो है, ठीक है, जो तुमको सबसे सस्ते में मिलेगा, उसमें सिर्फ thirty two G B storage है, एंड तुम पछताओगे thirty two G B storage लेके, क्योंकि बारह तेरह जी बी का game, thirty two G B में से बारह तेरह जी बी का गेम, फिर थोड़ी सी उसकी सिस्टम की फाइल्स, तुम्हारे पास दस जी बी बचेगा स्टोरेज, शायद वो भी ना बचे, ठीक है। तो मत करना ये गलती, थर्टी टू जी बी वाला iPad 8th generation तो लेना ही मत गलती से भी। और उसमें एक चीज़ और भाई, नाइन्टी एफ पी एस ना जो बंदे बोल रहे हैं, तो भाई वो एकदम नॉनसेंस बात, पता नहीं पबजी वाले क्या नशे करके उसमें 90 एफ पी एस दे दिया है। भाई वो जो आईपैड है ना उसमें 90 एफ पी एस तो दिया है, लेकिन उसकी स्क्रीन का जो रिफ्रेश रेट है वो है नाइन्टी, नाइन्टी नहीं सॉरी सिक्सटी हर्ट्ज़ है। तो किसी भी अगर फ़ोन का या आईपैड का स्क्रीन रिफ्रेश रेट अगर 60 हर्ट्ज़ है तो वो 60 एफ पी एस से ऊपर नहीं देगा। तुम उसमें कुछ भी डाल लो, उसका स्क्रीन का रेट ही अगर 60 हर्ट्ज़ तक है तो वो 60 एफ पी एस से ऊपर नहीं देगा तुमको, ठीक है। तो ये सिंपल सी बात है, उसमें 90 एफ पी एस सेटिंग्स में दिया ज़रूर है, लेकिन वो चलता 90 एफ पी एस नहीं है, ठीक है। सिंपल सी बात ये है, तो उसकी तरफ तो जाना ही मत, सिंपल से आओ भाई। अगर तुम दोनों में कन्फ्यूज़ हो तो आईपैड मिनी, ठीक है, बिग थम्स अप। और भाई अभी मैं बताता हूँ, जैसे मैंने बताया लैग के बारे में, ठीक है, लैग तो इसमें होता है भाई। अब मैंने स्क्वाड जब भी खेला है, स्क्वाड में उतने तगड़े बंदे लास्ट सर्कल तक नहीं बचते। और एक चीज़ मैंने नोटिस की स्टार्टिंग में, देखो जब मैंने नया आईपैड लिया था तब मैंने एक चीज़ बोली थी अपनी वीडियो में कि भाई मेरे फ्रेंड बोलते हैं स्क्वाड में कि भाई गाड़ी आ रही है, लैग हो रहा है। तुम भी बोलते होंगे जो एंड्रॉयड पे खेलते हो या किसी पे भी खेलते हो, ठीक है, जब भी बंदे आते हैं तो लैग होता है ना, उस टाइम ये चीज़ फील मुझे नहीं होती थी। लेकिन अब जब मैं स्क्वाड खेलता हूँ, ठीक है, तो मुझे ये चीज़ फील होती है, थोड़ा सा लैग, हल्का सा लैग देखने को मिलता है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ आज तक कभी कि मैं लैग की वजह से मरा हूँ, ठीक है। इतना कम लैग होता है, एक गेम में एक ही बार लैग होगा शायद तुम्हारा, शायद वो भी ना हो, ठीक है, बहुत ही कम चांसेस है लैग होने के। लेकिन मैं एक सिंपल बात बता रहा हूँ ना कि लैग तो होता है, थोड़ा सा zero point zero two percent lag iPad में होता है, मिनी 5 में, ठीक है। अब मुझे नहीं पता ये आने वाले कितने सालों तक चल सकता है, जहाँ तक मुझे लगता है आने वाले 2 साल तक ये तो बढ़िया परफॉर्मेंस देगा, उसके बाद शायद ज़्यादा लैग होना शुरू करे। अब देखो अभी तो इसमें ए ट्वेल्व बायोनिक चिप है, इसमें क्या, इसमें तो ए ट्वेल्व ही रहेगी, लेकिन जो लेटेस्ट है वो ए फोर्टीन तक पहुंच चुकी है। तो ए ट्वेल्व अभी भी उतनी बुरी चिपसेट नहीं है, ठीक है। आईफोन एक्स आर बंदे खरीद रहे हैं उसमें भी वही है। और ये जो अपना iPad 8th generation की बातें कर रहे हैं लोग कि भाई iPad 8th generation iPad mini से बेहतर है, तो भाई बिल्कुल नहीं, उसमें भी सेम चिपसेट है, 90 एफ पी एस सिर्फ दिखाने के लिए दे रखा है, उसमें चलता सिर्फ 60 एफ पी एस तक ही है। तो देखो ये सीन है इसका, ठीक है। और मैं यही सोच रहा हूँ कि जो आईपैड मिनी 6 आएगा ना उसमें भाई 90 एफ पी एस देना चाहिए इन्हें। अगर उसमें 90 एफ पी एस दिया ना तो उसका थोड़ा प्राइस भी हाई हो सकता है, लेकिन मिनी सीरीज़ का प्राइस उतना हाई होता नहीं है वैसे। तो देखते हैं अब क्या बनता है, जब वो आएगा तभी देखते हैं। अब भाई जो पॉइंट बोलने वाला हूँ वो शायद बहुत से लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मैटर करता है एंड कुछ लोगों के लिए शायद बिल्कुल भी मैटर नहीं करता। वो है अपनी स्ट्रीमिंग या फिर वीडियो अपलोडिंग या वीडियो एडिटिंग, ठीक है। जो भी स्ट्रीमिंग, रिकॉर्डिंग, ठीक है, ये सब जो भी बंदे मतलब यूट्यूब के लिए या किसी के लिए भी, किसी भी और प्लेटफॉर्म के लिए रिकॉर्ड करना चाहते हैं गेम प्ले और एडिट करके कहीं पर अपलोड करना चाहते हैं, तो उनके लिए भाई ये चीज़ कैसी है, ये जो डिवाइस है ये कैसा है। देखो अभी तो तुम मेरे रिसेंट गेम प्लेस चेक कर सकते हो, सारे के सारे चैनल खोल के तुमको दिख जाएंगे क्या क्वालिटी रहती है, क्या मतलब लैग रहता है। बिल्कुल भी लैग नहीं रहता, ठीक है। 0.02% जैसे मैंने बताया उतना सही लैग तुमको मिलेगा। लेकिन ये कितने साल तक अच्छी परफॉर्मेंस देगा, 2 साल तक तो भाई बढ़िया परफॉर्मेंस दे देगा। अब बात कर लेते हैं भाई रिकॉर्डिंग की, तो रिकॉर्डिंग यहाँ पे फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे रिकॉर्ड होती है। एक चीज़ मुझे शायद सारे ही आई ओ एस डिवाइस की ख़राब लगती है, आईफोन में पता नहीं ये होता है कि नहीं, लेकिन इस आईपैड में तो भाई कस्टमाइज़ नहीं कर सकते यार तुम लोग। आईपैड पे यहाँ पे तुम्हें सिर्फ फोर के, मैं चाहता तो मैं चाहता हूँ कि इसमें टेन एटी पी का ऑप्शन देना चाहिए था, ten eighty P sixty F P S recording पे। उससे एक फ़ायदा होता है कि स्टोरेज भी कम लेता। हालांकि अब हमको अपलोड तो टेन एटी पे ही करना है, ठीक है, ऐसा तो है नहीं सब फोर के पे अपलोड करेंगे, तो कस्टमाइजेशन का ऑप्शन होता तो शायद बेहतर रहता, लेकिन नहीं, कस्टमाइजेशन का ऑप्शन नहीं है। फोर के सिक्सटी एफ पी एस जो कि सेम रिकॉर्डिंग गेम की तरह होगी, बिल्कुल भी तुम्हें लगेगा ही नहीं कि भाई तुम रिकॉर्डिंग देख रहे हो या गेम गेम खेल रहे हो भाई, बिल्कुल मक्खन क्वालिटी की रिकॉर्डिंग होती है, मैं क्या ही बोलूँ। और स्ट्रीमिंग क्वालिटी भी, स्ट्रीमिंग क्वालिटी भाई तुम्हारे डिपेंड करती है तुम्हारे इंटरनेट के ऊपर, ठीक है, तुम्हारे इंटरनेट के ऊपर डिपेंड करती है और एंड तुम कैसे स्ट्रीम कर रहे हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी क्वालिटी इसकी एकदम मक्खन है। एंड अगर वीडियो एडिटिंग तुम्हें करनी है भाई, एडिटिंग करके तुम एक्सपोर्ट करते हो वीडियोस, उसकी क्वालिटी भी मक्खन है। डिपेंड करता है तुम कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो। इसके अंदर एक इंटरनल सॉफ्टवेयर आता है जो कि है आई मूवी, मैं उसी से एडिट करता हूँ, या फिर लूमा फ्यूज़न। लूमा फ्यूज़न पेड है, लेकिन अगर तुम्हें कहीं से जुगाड़ लगा के फ्री में मिल जाए तो अच्छी बात है, ठीक है। वो बहुत महंगा है, सत्ताईस सौ रुपये का, अगर तुम खरीद सकते हो तो, तो भाई तुम्हें कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। लूमा फ्यूज़न में इतने सारे फीचर्स मिल जाएंगे ना तुमको, तो एडिटिंग तुम्हारी आराम से हो जाएगी, ठीक है। बाकी इसमें ये जो आईपैड है ओवरऑल बताऊं तो इसमें भाई कोई भी नुकसान अभी तक मुझे नहीं लगा। ऐसा नहीं है कि भाई मैंने कभी ये नहीं सोचा कि यार इस डिवाइस को लेके मैंने गलती कर दी, ठीक है। तुम भाई अगर इसको लेते हो ना तो शायद तुम अभी के टाइम पे ये सोच सकते हो, क्योंकि फ्यूचर में अगर आईपैड मिनी 6 आ गया कुछ महीनों बाद तो तुम्हें लगेगा कि भाई क्यों लिया मैंने ये, ठीक है। क्योंकि एक चीज़ मुझे तब खटक रही थी, क्योंकि जब मैंने आईपैड मिनी ये लिया था ना मिनी 5, तो उसी के 2 महीने बाद 90 एफ पी एस आ गया था, ठीक है। तो मुझे थोड़ा अजीब लग रहा था कि यार मैंने 90 एफ पी एस वाला क्यों नहीं लिया। फिर मैंने ध्यान दिया कि 90 एफ पी एस मेरे बजट में था भी नहीं, ठीक है। एंड मुझे मोबाइल लेना भी नहीं था जो मतलब 90 एफ पी एस दे रहे थे ये जो भी है रियलमी वगैरह, ठीक है, वो सब मुझे लेने भी नहीं थे। मुझे बस एक आईओएस का डिवाइस लेना था एंड उस टाइम की बजट में एंड उस टाइम मतलब सबसे बेस्ट चल रहा था भाई ये।
और बजट रेंज में भी था एंड सबसे बेस्ट भी था एंड सबसे बेस्ट चिपसेट भी थी इसमें उस टाइम। और अभी भी भाई तुम अगर लेते हो तो तुम उतना ज़्यादा रिग्रेट नहीं करोगे। एक जगह पे तुम रिग्रेट कर सकते हो अगर गलती से आईपैड मिनी सिक्स आ गया एंड उसमें नाइन्टी एफ पी एस अगर इन्होंने दे दिए तो तुम रिग्रेट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर नहीं आया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि 90 एफ पी एस भाई अब तो शायद आने वाले टाइम में बहुत से डिवाइस में होंगे एंड 60 F P S 90 F P S से बेटर नहीं है, ये सभी को पता है 90 एफ पी एस का कितना ज़्यादा फ़ायदा है। तो मैं भी भाई यही कंफ्यूज हूँ कि भाई कब आएगा कब आएगा, बहुत से र्यूमर्स आ भी रहे हैं, लेकिन देखते हैं क्या बनता है। तुम्हें अगर अभी के हिसाब से मैं बताऊँ, अगर तुम्हारा बजट है, तुम्हें अभी ही लेना है, इमरजेंसी है, ठीक है, तुम्हारा बजट है पैंतीस हज़ार के आसपास एंड मुझे पता है इस रेंज में तुमको आईपैड ही लेना है अगर, तो दो ही आईपैड खटक रहे होंगे, iPad mini five and eight generation. तो सिंपल सी बात है, एट जनरेशन को क्रॉस मारो एंड मिनी फाइव की तरफ जाओ, ठीक है, क्योंकि ये भाई बहुत मस्त है यार। स्क्रीन साइज़ पे मत जाना यार, स्क्रीन साइज़ भले ही मिनी का छोटा है लेकिन खेलने में तुम्हें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। मिनी का तो भाई मुझे बल्कि अच्छा लगता है यार, छोटे मतलब छोटा आईपैड मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है एज़ कंपेयर टू जो एकदम बड़ा टीवी के साइज़ तो टीवी के साइज़ का तो नहीं है, ज़्यादा बड़ा नहीं है यार वो भी, लेकिन इससे तो काफ़ी बड़ा है, तो वो थोड़ा मुझे बेटर लगता है, ठीक है। तो उस इसकी तरफ जाना उसको छोड़ के। एक पॉइंट और, ठीक है, जो कि भाई बंदों के शायद दिमाग में होगा या नहीं होगा, बैटरी के बारे में मैं बता देता हूँ। बैटरी भाई ये है ना, इसमें जब जैसी बैटरी उस टाइम थी जब मैंने लिया था, मतलब फाइव थाउजेंड एम एच की इसमें बैटरी है। अगर इसमें नाइन्टी एफ पी एस इन्होंने दिया होता, इसका जो चिपसेट है ना ए ट्वेल्व बायोनिक चिपसेट, ये इतना पावरफुल है कि भाई ये नाइन्टी एफ पी एस को कन कांस्टेंट नाइन्टी एफ पी एस को, ठीक है, आराम से चला सकता है। लेकिन भाई नहीं दिया, बैटरी कंजप्शन की वजह से शायद नहीं दिया, क्योंकि भाई मुझे नहीं पता क्यों नहीं दिया, बस नहीं दिया। अब देखो इसमें बैटरी फाइव थाउजेंड एम एच की एंड जैसी बैटरी उस टाइम चलती थी सेम टू सेम बैटरी आज भी चलती है। मुझे ऐसा नहीं फील हुआ कि बंदे बोलते कि iPad mini 5 की बैटरी ख़राब हो जाती है, ऐसा तो भाई मुझे एक साल से फील नहीं हुआ। जैसी बैटरी परफॉर्मेंस उस टाइम थी वैसी ही बैटरी परफॉर्मेंस आज भी मुझे देता है। मतलब अब मैं तुम्हें टाइम बता दूं तो चार घंटे तुम इसमें, चार तो थोड़ा शायद ज़्यादा हो गया, तीन घंटे लगातार कंस्टेंट गेम खेल सकते हो, ठीक है। मतलब बहुत बढ़िया बैटरी परफॉर्मेंस है, बैटरी की तरफ से तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी तुम इसकी तरफ अगर जाते हो तो। बाकी इससे रिलेटेड कुछ वीडियोस मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, ऐसे गेम प्लेज़ का लिंक दे दूंगा जहां पे कि मेरा आईपैड मिनी लैग हुआ है, ठीक है, तो तुम उस पर भी क्लिक करके देख सकते हो। एंड अगर चैनल का कंटेंट पसंद आता है भाई एक बार चैनल ओपन करके देख लेना। अगर ये वीडियो तुम्हें पसंद आती है तो भाई सब्सक्राइब मार देना एंड बेल आइकन को भी ऑल पे करके रख देना। तो भाई डिस्कस करते हैं अभी हम आगे का गेम प्ले, ठीक है। तो यहाँ पे हमने मतलब सेंटर होल्ड करा था, जो यासनाया में जोन बना था ना भाई, जोन हमारा बहुत साथ दे रहा था। यहाँ पे हम जो मेन बिल्डिंग गॉड बिल्डिंग होती है यासनाया की, इस पे आए थे एंड सामने मुझे दो बंदे दिखते हैं, उनको मैंने मोसिन से एक एक हेडशॉट तो मारा लेकिन वो हेड नहीं लगा यार, मोसिन कैसी स्नाइपर है। तो ये दोनों यहाँ से निकल के भाग, अब यहीं छत पे भागते भागते मुझे यासनाया में एक बंदा दिखता है।
जो कि भाई सिंगल था एंड इसका टीममेट नहीं था तो डायरेक्ट किल हो जाता है। तो मेरा टीममेट मुझे बताता है कि भाई यासना से गाड़ी आ रही है,
हाँ अरे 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 ठोक।
इसकी गाड़ी यहाँ पे ठुक जाती है एंड मेरा टीममेट यहाँ पे इजीली इसको मार देता है। भाई एक बंदा होता है ये नीचे इन कंटेनर्स के पास आया होता है, ठीक है, कहीं से भाग के, ठीक है।
मैं मार दूँगा
तो मैं उसको मारने की कोशिश कर रहा होता हूँ लेकिन मार नहीं पा रहा होता हूँ क्योंकि वो नीचे एंगल नहीं मिल रहा था।
होगा डैमेज तो होगा। वो देख वो देख वो देख वो देख अरे नहीं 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 नहीं
अब एक गाड़ी आ जाती है जिसमें कि दो बंदे थे। अब देखना, अब तुम बोलोगे कि भाई ये वहाँ से क्यों कूदा, असल में हुआ क्या था, ये वहाँ फंस चुका था, गाड़ी ऐसी जगह लगाई इसके टीममेट ने कि ये वहाँ पे फंस चुका था।
एम टू फोर
अब जो नीचे वाला बंदा था उसको मैंने स्प्रे देने की कोशिश तो करी लेकिन वो मरा नहीं, ठीक है। अब उस अब मेरा टीममेट नॉक हो गया, ओम से किसी ने इसको धर दिया पहाड़ी से, ठीक है।
उठा जल्दी। नहीं जल्दी उठा।
तो मुझे पता था यहाँ पर नेड आएगा एंड होता भी वैसा ये नेड यहाँ पर आएगा।
अंदर चल अंदर चल।
मैंने इसको बोला कि भाई वापस आ, और नेड अभी आया भी तो ठीक है। इसको मैंने नीचे लेके रिवाइव किया यहाँ पर सीढ़ी के पास आके, और हमारी गॉड बिल्डिंग पे दो बंदे यहाँ पे घुस जाते हैं कहीं से, ठीक है। एंड एक तो भाई सीधे रश भी कर देता है, मेरे टीममेट का उस पर ध्यान नहीं था लेकिन वो आ जाता है। एंड इसको मैं यहाँ पे नॉक डालता हूँ एंड मेरा टीममेट यहाँ पे फिनिश डाल देता है, ठीक है। इसी के साथ हमारे बारह किल हो गए। अब इसका जो टीममेट है, ठीक है, वो हमारे ही घर में अभी तक बैठा हुआ है, ठीक है। तो देखना उसके साथ क्या होता है। अब भाई मेरे ड्रिंक लगाने की आवाज़ से वो सीधा ऊपर आ जाता है, पता नहीं क्यों ऐसा करता है लेकिन आ जाता है। ये यहाँ पे बैठ के शायद नेड फेंकने की कोशिश कर रहा था, कुछ तो कर रहा था, लेकिन हमने इसको धर दिया। एंड यहाँ पे हमारे तेरह किलो हो गए हैं। इसी बात के लिए भाई लाइक कर दो। अभी भी नीचे वाला बंदा वो बचा हुआ है, दिख रही होगी तुमको उसकी मुंडी, नेड फेंक रहा है देखो।
वाला बंदा है।
अब ये नेड फेंक रहा था इसीलिए मैं यहाँ पे थोड़ा पीछे आ गया। अब ये हैं ओम वाले बंदे, एक बंदा तो क्रॉस कर गया, ठीक है, जोन में आ गया वो, लेकिन इसका टीममेट देखना, ये एकदम बिल्कुल यहाँ left right left right trips and tricks लगा रहा था, ठीक है, लेकिन यहाँ पे इसको हमने नॉक दिया एंड मेरे टीममेट ने इसको फिनिश दे दिया।
ये, ये नीचे वाले को मारना।
अब वो बंदा अकेला बचा है, ठीक है, एंड एक बंदा नीचे अकेला बचा है एंड एक बंदा सामने शैक पे अकेला बचा है, ठीक है, और हम बचे हैं दो, ठीक है। तो अभी देखना क्या बनता है। अभी नीचे वाला बंदा बहुत प्रॉब्लम कर रहा था एंड मेरे टीममेट को नेड मिल जाता है एंड उसी से ये बंदा इसको फोड़ भी देता है। अब अब सामने भी फाइट हो गई थी एंड उस बंदे ने दूसरे जो सिंगल बंदा था उसको मार दिया था।
बंदा है।
अब ये बचा अकेला बंदा एंड हम बचे हैं दोनों, ठीक है।
कितने हैं तेरे किल?
अब पहले मुझे लग रहा था कि भाई नूबड़ा बंदा होगा, इजीली मार देंगे, लेकिन भाई जैसे इसका नेड आया तो मैं समझा कि भाई नूबड़ा नहीं है ये, ठीक है।
बोल मत दियो भाई मेरा मूड खराब हो
तो मैंने बोला था कि भाई यहाँ पे एक और नेड आएगा, नीचे आके रिवाइव देना, एंड होता भी सेम है, वो फिर से एक नेड करेगा एंड मैं यहाँ पे आके रिवाइव करता हूँ। वो बंदा पुश तो कर नहीं सकता यहाँ पे क्योंकि ये जोन में नहीं है एंड हमको अभी जोन में भी जाना है। अब भाई रिवाइव लेके मैं यहाँ से सीधा घुस जाता हूँ जोन के अंदर, क्योंकि यहाँ पे उस बंदे को एंगल नहीं मिल रहा था कोई मारने वाला, ठीक है। एंड मैं यहाँ स्मोक कर देता हूँ ताकि मेरा टीममेट भी जोन में आ सके। अब यहाँ पे देखना, ये बंदा मुझे डैमेज दे देता है, ठीक है।
कर हील कर हील कर हील
अब यहाँ से भी आके ये मुझे मारने की कोशिश करेगा, लेकिन मैंने इसे देख लिया था एंड मैं हेल्थ लगाता हूँ एंड जल्दी से सामने घुसता हूँ। अब मुझे पता नहीं क्यों लग रहा था कि ये बंदा शायद पीछे से कूद सकता है, तो मैं यहाँ पे बैठा था ताकि अगर ये पीछे से कूदे तो भाई हम इसे मार सके।
हील करने तो नहीं देना।
लेकिन भाई ये पीछे से नहीं कूदता, ये यहाँ पर आ जाता है, ठीक है, बाहर कूद जाता है।
बाहर कूद गया।
अब ये नेड कुक करके आता है, नेड अंदर फेंकने की कोशिश करता है। और देखो इसको लगा कि हम दोनों बाहर चले गए तो ये बंदा बाहर से खिड़की से अंदर आ गया, लेकिन सिर्फ मेरा टीममेट बाहर गया था, मैं बाहर नहीं गया था।
दो लाइफ है खाली।
एंड अंदर मैंने इसको इजीली यहाँ पे मार दिया, ठीक है।
दो किल कर के
पंद्रह किल्स के साथ यहाँ पे अपना चिकन हो गया, ठीक है। एंड मेरा मेरे फ्रेंड का अच्छा खासा यहाँ पे प्लस हुआ था और वो बहुत ज़्यादा खुश हो गया था, लेकिन ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, उसका CONQUEROR अब नहीं हो पाएगा। एंड तुम्हारा हो गया या नहीं वो भी बता देना, एंड गेम प्ले कैसा लगा वो भी कमेंट में बता देना। तो होप तुमको पसंद आया होगा यार, पंद्रह किल बहुत ज़्यादा करे हमने, कोई नहीं, अगली बार फिर से ले आएंगे ऐसा कुछ। देखते हैं भाई अगला किस टॉपिक पे वीडियो बनानी है, तुम लोग बता सकते हो, अपना ओपिनियन कमेंट में दे देना। वीडियो शायद थोड़ी लंबी होगी यार, उसके लिए सॉरी। तो शायद पता नहीं तुम अभी तक यहाँ पे देख भी रहे हो या नहीं देख रहे हो, देख रहे हो तो बता देना कि हाँ लास्ट तक वीडियो देखिए। कोई दिक्कत हो तो भाई INSTAGRAM पे आके तुम लोग मुझसे पूछ सकते हो। बाकी बस यही था आज की वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and be safe.